Hello everyone, welcome to my channel. तो आज मैं लेके आई हूँ mix achaar की रेसिपी। तो सबसे पहले सब्जियों को धुल करके काट लिया है, फिर मैंने पानी गर्म होने को चढ़ाया, उसमें हल्दी एक और नमक डाल करके अच्छे से बॉईल कर लेंगे। बहुत ही बॉईल नहीं करना है, पर हल्की कच्ची रहनी चाहिए। एक बार मैं कर चुकी थी, बर्तन छोटा होने की वजह से दोबारा फिर से कर रही हूँ। फिर इसको धूप दिखा लेंगे, धूप दिखाने से पानी सूख जाएगा। उसके बाद एक टब में लहसुन पिसा हुआ और नमक और सारी सब्जियों को मिक्स कर लेंगे। फिर धीरे धीरे मिलाना शुरू करते हैं। नमक और लहसुन मिलाने के बाद हल्दी पाउडर मिलाया। उसके बाद एक एक चीज़ मैं बताती जाऊंगी, आप लोग देखते जाए। लाल मिर्च पाउडर मिलाया। लाल मिर्च पाउडर मिलाने के बाद हम लोग उसमें थोड़ी सी मेथी मिला रहे हैं, मेथी पाउडर। मेथी पाउडर मिलाने के बाद हम लोग उसमें भुना हुआ जीरे का पाउडर पिसा हुआ रखा था वो मिलाएंगे। भुना हुआ जीरा मिलाने के बाद हम लोग इसमें पिसी हुई सौंफ जो पीस करके रखी है वो ऐड करेंगे। फिर थोड़ी पहले से धनिया पीस के रखी हुई थी, कलौंजी, सिरका, ये सारी चीज़ें एक साथ निकाल ली गई हैं। तो अब धनिया मिलाने के, अब सौंफ मिलाने के बाद अब पिसी हुई धनिया मिलाने का नंबर आया। अभी तो सौंफ मिला रहे हैं। तो अपने अंदाज़ से इसमें सब मिलाने, क्वांटिटी मैं नहीं बता सकती, बट हाँ मैंने अंदाज़ से सब कुछ मिक्स किया है। तो मम्मी हेल्प कर रही हैं, मम्मी मतलब सारा अचार बना रही, मैं सिर्फ हेल्प कर रही हूँ बनाने में। तो सारा सामान दे रही हूँ। ये पिसी हुई धनिया पाउडर डाल दिया है और अब इसके बाद ये कलौंजी डाल दिया है। कलौंजी डालने के बाद अब हम इसमें सिरका डालेंगे। सिरका से फ्लेवर अच्छा हो जाएगा और थोड़ी सी पिसी खटाई भी डालते हैं, इसमें थोड़ा सा स्वाद अच्छा हो जाता है। तो सिरका डालने में लहसुन जो सिरके में पड़ता वो भी गिर गया था, तो मम्मी ने उसको हटा दिया। अब हम लोग फिर से थोड़ा और सिरका डालेंगे और उसके बाद के एम एस जो पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड होता है वो मिलाएंगे। उसी के अचार उसमें काफ़ी दिनों तक सेफ रहेगा और ख़राब नहीं होगा जल्दी, क्योंकि सब्जियों वाला अचार बहुत जल्दी जल्दी ख़राब हो जाता है, इसलिए इसमें के एम एस ऐड करते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करके एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे, उसमें थोड़ी हींग डाल लेंगे। तेल जब ठंडा हो जाएगा तब उसको अचार में ऐड करेंगे। कुछ वीडियोस रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई है, जैसे तेल गरम करने का मैंने नहीं किया, अब इसमें तेल मैंने मिला दिया है।
साफ ना उस नहीं।
देखिए कढ़ाई रखी हुई है, पर मैं नहीं रिकॉर्ड कर पाई थी क्योंकि मैं तेल गरम कर रही थी, मम्मी अचार मिक्स कर रही थी, एक हाथ से नहीं हो पाता।
तब से छोड़ दिया।
तो मिक्स करने के बाद अब डिब्बे में साफ़ धुले सूखे डिब्बे में रख के स्टोर करेंगे और खाएंगे। बताइएगा कैसा।